दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं pm kisan samman nidhi योजना के बारे में। तो फ्रेंड, pm kisan samman nidhi योजना में जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि अठारहवीं किस्त का पैसा 5 अक्टूबर 2024 को भेज दिया गया है। तो 5 अक्टूबर 2024 को बहुत सारे किसानों का पैसा आ गया था और कुछ किसानों को 6 तारीख को भी पैसा आया और वहीं पर कुछ ऐसे भी किसान हैं जिनका पैसा अभी तक नहीं आया। बहुत सारे लोग ये बोल रहे हैं कि हमारा सब कुछ सही है, फिर भी हमारा ए वाला जो किस्त है वो नहीं आया, इसके पहले वाला सारा किस्त आ चुका है। बहुत सारे लोग ये बोल रहे हैं कि हमारा दो किस्त तीन किस्त रुका है। तो आज की इस वीडियो में आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि क्या क्या आपको करना होगा, क्यों आपका पैसा नहीं आ रहा है, उसके लिए आपको क्या करना होगा, उसके बाद आपका पैसा आना स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, अगर आपका pm kisan samman nidhi योजना का पैसा नहीं आ रहा है और अगर आप स्टेटस भी चेक कर रहे हैं और स्टेटस में भी यहाँ पे लैंड सीडिंग भी यस है, ई केवाईसी भी यस है, आधार बैंक अकाउंट सीडिंग भी यस है, तो आपको क्या करना होगा। तो फ्रेंड, जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि मैंने पिछली बार भी बताया था कि यहाँ पे अगर कोई भी नो रहेगा तो आपका पैसा नहीं आएगा, मतलब लैंड सीडिंग में भी नो रहेगा तब भी नहीं आएगा, ई केवाईसी आपका नहीं हुआ रहेगा तब भी नहीं आएगा, Aadhaar bank account seeding yes रहेगा तब तो आएगा, अगर नो रहता है तो आपका पैसा नहीं आएगा। तो फ्रेंड, जो लोग अभी तक स्टेटस नहीं चेक किए हैं वो लोग अपना स्टेटस एक बार जरूर चेक करें, इन तीनों में से सब पर ग्रीन टिक है या नहीं है। अगर कोई पर भी ग्रीन टिक नहीं है तब तो अगर लैंड सीडिंग अगर आपका गड़बड़ है तो लेखपाल से संपर्क करके करवाइए। अगर ई केवाईसी नहीं हुआ है तो आप ई केवाईसी घर बैठे अपने मोबाइल से कर सकते हैं, मेरा पिछला वीडियो देख के। अगर Aadhaar bank account seeding status में अगर नो लिखता है तो आपको अपने बैंक में जाके एनपीसीआई करवा लेना होगा। तो फ्रेंड, वहीं पे कई सारे ऐसे भी किसान हैं जो ये बोल रहे हैं कि हमने स्टेटस चेक कर लिया, यहाँ पे तीनों ग्रीन टिक यस है, फिर भी हमारा पैसा नहीं आया। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि क्यों आपका पैसा नहीं आया है। तो फ्रेंड, आपको सर्च करना होगा माई आधार, यहाँ पे माई आधार लिख करके आपको सर्च कर देना होगा। माई आधार कार्ड सर्च करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं माई आधार लिखा है, इस पे आपको क्लिक कर देना होगा। और क्लिक करने के बाद देख सकते हैं welcome to my Aadhaar card के न्यू पोर्टल पे आप आ चुके हैं। और यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हैं कई सारा ऑप्शन है। तो यहाँ पर आपको लॉगिन सबसे ऊपर दिया है, तो लॉगिन पे क्लिक कर लेना होगा। और लॉगिन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर डालना होगा और कैप्चा डाल के लॉगिन विथ ओटीपी पर आपको क्लिक कर देना होगा। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड देख सकते हैं अब लॉगिन हो चुका है और यहाँ पे कई सारा ऑप्शन है। तो हमें क्लिक करना होगा बैंक सीडिंग स्टेटस पे। बैंक सीडिंग स्टेटस पे मैंने क्लिक कर दिया और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं congratulation your Aadhaar bank mapping has been done. और यहाँ पे आधार नंबर का लास्ट का फोर डिजिट यहाँ पे शो कर रहा है और बैंक नेम देख सकते हैं सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, जो भी आपका बैंक रहेगा वो यहाँ पे दिखा देगा। और बैंक सीडिंग स्टेटस में एक्टिव लिख रहा है। बहुत सारे किसानों का यहाँ पे सब कुछ यहाँ पे सही है, तो उनका पैसा क्यों नहीं आ रहा, तो इसी कारण से पैसा नहीं आ रहा है। जिन लोगों का चेक करने पर यहाँ पे एक्टिव नहीं लिखेगा, इनएक्टिव लिखेगा, उनका पैसा नहीं आएगा। फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं मैं एक स्क्रीनशॉट रखा हूं और यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हैं स्टेट बैंक लिखा है और बैंक सीडिंग स्टेटस में इनएक्टिव लिख रहा है। अगर आपका इनएक्टिव लिख रहा है तो आपका पैसा नहीं आएगा। अगर आपका वहां पे तीनों ग्रीन टिक यस है तब भी आपका पैसा नहीं आएगा। तो फ्रेंड अगर आपका पैसा नहीं आया तो सबसे पहले आपको pm kisan samman nidhi योजना का स्टेटस चेक करना होगा। अगर स्टेटस में सब कुछ सही दिखा रहा है तो एक बार जरूर यहाँ पे आधार लॉगिन करके और बैंक सीडिंग स्टेटस में यहाँ पे चेक करिए कि एक्टिव है या इनएक्टिव है। अगर आपका एक्टिव रहेगा तब तो अच्छी बात है, अगर यहाँ पे इनएक्टिव रहेगा तो आपका पैसा नहीं आया होगा। इनएक्टिव का मतलब यह है कि आपका अकाउंट जो है वो क्लोज हो चुका है, उस अकाउंट को जाकर के फिर से आप ओपन करवा लीजिए या आप दूसरे बैंक में, आप इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में एक न्यू बैंक अकाउंट ओपन करवा लीजिए या आप अपने किसी दूसरे बैंक अकाउंट में एनपीसीआई करवा लीजिए, तो आपका पैसा फिर से आना स्टार्ट हो जाएगा। अगर यहाँ पे इनएक्टिव लिख रहा है तो आपका पैसा नहीं आएगा। तो फ्रेंड मेरे पास एक किसान आए थे, उनका सब कुछ वहां पे सही था, फिर भी समझ में नहीं आ रहा था कि उनका पैसा क्यों नहीं आ रहा है। तो मैंने यहाँ पे जब चेक किया तो उनका इनएक्टिव आ रहा था, मतलब वो बोल रहे थे कि हमने उस बैंक अकाउंट को क्लोज करवा दिया है, तो इसीलिए यहाँ पे इनएक्टिव दिखा रहा था। जब इनएक्टिव दिखा रहा तो उनको दूसरे बैंक अकाउंट में एनपीसीआई करवाना होगा या new bank account India post payment bank में अगर ओपन करवा लेते हैं तो ऑटोमेटिक उनका एनपीसीआई हो जाएगा। और यहाँ पे जिस भी बैंक अकाउंट में एनपीसीआई करवाएंगे उस बैंक का नेम लिखेगा और एक्टिव शो करेगा, तब पैसा आना स्टार्ट हो जाएगा। तो अगर आपका भी पैसा नहीं आया तो एक बार जरूर चेक करिए इस मेथड से। तो फ्रेंड आज की इस वीडियो में बस इतना, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।